हेलो सुलेटने रूसमें आप लोग का स्वागते और आज की टेकनोश शुरू करते उससे पहले एक चीज़ बताना चाहूँगा कि जून का जो महिना है वो बहुत ही गर्मा-गर्म होने वाला है मतलब इतने सारी अंबॉक्सिंग इतने गीववेस इतने कंपैरिजियन्स और मिस्टीरियस अन्बॉक्सिंग और में ट्रेविलिंग में करने वाला हो तो काफी मज़ा आएगा तो देखते हैं दोस्तों बने रहेगा इसी हमारे चैनल पर इसी सपोर्ट और प्यार बनाए रखना आज भी बहुत ही गर्मा-गर्म टेकनोश लेक्या क्या हो विडियो पस कर दिया था कि SD Association और Wi-Fi Alliance ने उनको डी लिष्ट कर दिया था फिर बाद में उन्होंने फिर से इसको लिष्ट में एड कर दिया तो Google ने भी वैसे Android Q बीटा प्रोग्राम से Huawei को हटा दिया था लेकिन अब Google ने फिर से गहाँ पर Huawei को अपने Android Q बीटा प्रोग्राम में एड कर दिया है तो Huawei का जो Mate 20 Pro था वो हट गया था अब वापस से उन्होंने Huawei Mate 20 Pro को एड कर दिया है अब यह temporary है या permanent है यह तो नहीं पता लेकिन यह सारी companies वापस Huawei को अपनी लिष्ट में एड कर रही है और वो क्यों कर रही है इतना जल्दी हमें इसके बारे में भी अभी कुछ नहीं पता है देखते हैं दोस्तों और consequence companies वापस Huawei को अपने लिष्ट में एड करती है और यह जो case का सिलसिला चल रहा है यह कब जाकर खतम होता है मैं आप लोग उसके बारे में जरूर से आगे बता दूँगा और यहाँ पर दोस्तों लगे हाँ तो Huawei की दो smart TVs यहाँ पर जो वो चाइना की National Quality Certification Center पर लिष्ट हो चुके है 55 इंच और 65 इंच में आपको मिलेंगे इस certification पर जो बताया जा रहा है लेकिन यहाँ पर दोस्तों अभी हमें नहीं पता कि समापको 5G मिलेगा या 8K resolution मिलेगा क्योंकि Huawei नहीं यह कहा था कि हमारे जो smart TVs आएगे इनमें आपको 5G मिलेगा और 8K resolution भी मिलेगा अब देखते हैं दोस्तों पहली बार यहाँ पर यह लिश्ट हुआ है इसका मतलब काफी जल्दे आपको यह TVs जो वो Huawei की तरफ से देखने को मिलेंगे अब जैसे आएगा क्या कुछ खास होगा मैं आप लोगों को जरुस इसके बारे में बता दूँगा सबसे पर यहाँ पर उनने कुछ bugs fix करें, performance को improved करें और साथ में आप लोगो camera के अंदर dedicatedly आपको 48MP वाला mode मिलेगा तो आप जाके आप directly उस mode में जाके 48MP की pictures क्लिक कर सकते हैं उसके अलावा यहाँ पर आप लोगो dark mode मिल रहा है जी हाँ dark mode का support अभी आपको इस update के साथ में मिल रहा है और आपको उसके अलावा जब आप charge करते तो उस पे भी आपको एक नए तरीक का animation मिल रहा है तो यह सारे features यहाँ पर Xiaomi की Redmi Note 7 Pro के इस update में आपको मिल रहा है और हमें अभी नहीं पता कि इंडिया में कितना जल्दी आएगा वैसे हमें इसका इंतिजार भी नहीं है अब वैसे price की बात करें तो कुछ $500 यानि कि आपको 35,000 के असपस देखने को मिलेंगा इसमें आपको मिलता है 6.4 इंच की एक waterproof notch वाली OLED वाली display है Full HD Plus की वह साथ में आपको Snapdragon 675 वाला processor 35,000 के अंदर मतलब इसने तो कमाली कर दिया है उसके अलावा यापने आपको single camera मिलता है पीछे की तरह 48MP का अब यह Sony वाला है Samsung वाला यह कुछ नहीं पता 25MP की selfie है और 3600 image के आपको battery है 4GB के आपको RAM मिलती है 128GB की storage है सिफ एक ही variant के अंदर है यह है motorola की खासियत और इसके अलावा आपको motor mods compatible है obviously Z3 भी था तो यह भी मिलता है इसमें 5G motor mod मिलता है जो future में अगर लगाएंगे तो 5G support करेगा और उसके अलावा आपको 360 degree वाला भी एक mod मिलता है लेकिन यह भी 15-16,000 के अलग से आपको उसके लिए पे करना पड़ेगा तो यह है motorola Z4 finally आ चुका है तो क्या आपको यहाँ पे इसका इंडिया में इंतिजार है आप मुझे जरू से comment करके बता सकते हैं तो यहाँ पर दोस्तो PUBG के तरफ से काफी shocking cover निकल कर आ रही है इंडिया के अंदर यहाँ पर दोस्तो और हमें पता है PUBG इंडिया में बहुत खेलते हैं और काफी सार लोग वैसे इसका अच्छा उपयोग करते हैं लेकिन कुछ-कुछ लोग ऐसे हैं जिनकी वज़े से नुक्सानात हुए उनकी जान भी गई है और बहुत कुछ हुआ है पास्ट में काफी incidents हुए थे लेकिन अभी हाँ पर 16 सल का एक लड़का है मद्या प्रदेश के अंदर और 12 क्लास का यह लड़का है वो अपनी फैमिली के साथ में वहाँ पर एक शादी में गया था तो वहाँ पर फैमिली तो तयारिया करी शादी के लेकिन यह भाई एक रूम में जाके continuously दुपैर के 12.15 से 16 तक 6 गंटा नौन शॉप यह PUBG खेल रहा था उसके बाद end के अंदर पता नहीं गेम में बुरी तरीके से हार गया होगा तो वो शॉक्ट हो गया जोड से चिलाया और वो बैट पे गिर गया जब फैमिली उसको डॉक्टर के बास लेके गया तो पता चला कि भाई दॉक्टर नहीं इसा पता है जिस वज़े से उनकी जान चले जाती है एक पीस ओफ क्रैप की वज़े से वैसे मैं कहता हूँ कि आप लिमिट में खेलना और कुछ ऐसे हाथ से हो जाते है जिसके वज़े से गेम तो बदनाम भी हो जाता है उसकी जान भी चले जाती है और बाकी सारों जो अच्छे से खेलते हैं उनको भी तकलीफ हो जाती है तो यहाँ पर अगर आप Realme 2 Pro इस्तिमाल करते हो तो मैंने आप लोग ले यहाँ पर एक अच्छी ख़बर लेकर आ चुका हूँ Xiaomi के तरफ से एक और interesting ख़बर आ रही है Xiaomi का जो Mi 9T जिसको Xiaomi globally काफी tease कर रहा है और हमें नहीं पता भाई यह phone हमें India में मिलेगा कि नहीं मिलेगा क्योंकि हमें Mi 8 की series का कोई phone नहीं मिला Mi 9 की series का भी कोई phone नहीं मिला तो Mi 9T कैसे मिलेगा लेकिन यहाँ आपको कुछ exclusive ख़बर आपको दे रहेता हूँ Salim Baba Technical द्वारा उन्होंने मुझे WhatsApp किया था तो यह picture यहाँ पर निकल करा यह Mi 9T की कुछ specs है specs अगर आप देख लेते हैं तो same to same Redmi K20 से मिलता जूलता है Snapdragon 730, triple rear camera 48MP का, 20K pop-out selfie, 4000 mAh की battery, 80W का charger 6.39 inch की FHD Plus वाली आपको display मिल रही है तो same Redmi K20 है तो शायद से यह दूसरे countries में जाएंगा Mi 9T बनके India में हमें Redmi K20 बनके ही देखने को मिल सकता है वैसे आपको क्या क्या है इसके बारे में आप मुझे कमेंट करके बता सकते है तो यहाँ पर दोस्तो rotating camera का जमाना फिर से यहाँ पर शुरू हो चुका है और शायद से इस साल हमें यह एक नया trend जो देखने को मिल सकता है क्योंकि बहुत पहले Oppo ने यहाँ पर किया था इस एक rotating camera वाला लेकिन उसके बाद Samsung ने Galaxy A80 लेकिया आगया उसके बाद Zenfone 6 आया Almost rotating है वो तो flip camera लेकिन almost rotating जैसा ही है लेकिन अब यहाँ पर Oppo ने यहाँ पर एक नया patent file कर दिया है आप देख सकते हैं जिसमें आपको rotating selfie camera यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है आप यहाँ पर एक round आप इसको गोल सिक्के की तरह बोल सकते है जहाँ पर वो पिछे से ऐसा घूम कियों सामने की तरफ आएंगा और इसमें आपको dual selfie देखने को मिलेगी क्योंकि आप directly pop out भी जो देख सकते है कुछ इस तरह की कि यहाँ पर rotating camera की company यहाँ कोशिश कर रही है और मुझे लगता है यह trend 2019 में हो सकता है वैसे इस patent का क्या खहले और इस technology के बारे में क्या खहले आप मुझे comment करके बता सकते है तो यहाँ पर दोस्तों Samsung Galaxy Note 10 की तरफ से दो बड़ी ख़बर निकल करा रही है पहली ख़बर यह है कि इसमें आपको कोई 3.5 mm audio jack नहीं मिलेगा पहली बार Samsung अपने कोई flagship phone में 3.5 mm audio jack को ditch कर रहा है और वो होगा Samsung Galaxy Note 10 उसके अलावा यहाँ पर Samsung Galaxy Note 10 एकदम button less आपको मिलने वाला है मतलब power button, volume button को physical buttons नहीं pressure sensitive आपको buttons मिलेगे क्योंकि Pixel 4 भी जो आ रहे है गूगल के वो भी कुछ वैसे type के काम करने की planning कर रहे है हो सकता है future में ऐसे flagship phones आएंगे जिसमें आपको physical buttons नहीं मिलेगे वो pressure sensitive टैप मिलेगे जो Galaxy Note 10 में होने वाला है और आपको punch hole display मिलेगा इसके अंदर लेकिन वो शायर से ऐसा बताया दर कि आपको under display camera मिलेगा punch hole नहीं मिलेगा यह भी बाते हो रहे है लगि Note 10 यहाँ पर बहुती innovative phone होगा और काफी महंगा भी होगा जो में आपको आज की टेक नियूस पसंदा है अगर आपको पसंदा तो जरूर इस वीडियो को लाइक करिए मैं से आप लोगों के लिए daily टेक नियूस आता हूँगा आप लोगों को ऐसे ही update करता हूँगा मिलते है आप से अगली वीडियो में ने वीडियो को साथ तिल इन अवी ग्रेट दे एंड ओल्वेस कीप स्माइलिंग